सो हाय गाइस, मेरा नाम है Harish और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Past Pages Stories by Harish. स्वागत है आपका माल्टा से जुड़ी एक नई वीडियो में। आपको बनना वीडियो में एंड तक बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हम टेक ऑफ करते हैं। सो गाइस, मुझे उम्मीद है आप जहां भी होंगे से भी होंगे सेफ होंगे। तो गाइस, सबसे पहले बता दूं कि आज मुझे वैक्सीनेशन का डोज वन लग चुका है। तो मुझे लगी है कोविशील्ड वैक्सीन। हाँ, मुझे पता है स्लॉट्स नहीं मिल रहे, लेकिन मुझे उम्मीद है आप भी वैक्सीनेशन या तो लगवा ली होगी या लगवाने के लिए ट्राई कर रहे होंगे। तो आप जल्दी से जल्दी लगवा लीजिए वैक्सीनेशन, क्योंकि बहुत ज़रूरी है ये ट्रैवलिंग के लिए भी और अपनी हेल्थ के लिए भी। तो गाइस, आज की वीडियो में हम बात भी वैक्सीनेशन के बारे में करने वाले हैं, लेकिन गाइस उससे पहले हम बात करेंगे Malta Tourism बोर्ड की तरफ से एक नई अपडेट आई है for amber list countries and red list countries. मतलब वो कंट्रीज़ जो ग्रीन या सेफ जोन में हैं और उन कंट्रीज़ के लिए भी अपडेट जो रेड लिस्ट में है, लाइक इंडिया, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान, श्रीलंका। तो हम सब के लिए एक अपडेट है और ये अपडेट उन्हीं के लिए है जिन्होंने वैक्सीन लगवा रखी है। तो ऐसी बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट है, आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। जो भी इन्फॉर्मेशन एकदम जेन्युइन है, Malta Tourism की वेबसाइट की तरफ से है और हमने खुद रिसर्च करके ये वीडियो आपके लिए बनाने की कोशिश की है। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। एक लाइक के साथ आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज की अपडेट कुछ इस प्रकार है। सबसे पहले हम बात करेंगे update for amber list countries. उसमें वो कंट्रीज आती हैं जो शेंगन एरिया में हैं और जो यूएसए की हो गई, चाइना की हो गई। तो गाइस, इसके ऊपर वीडियो बनाई हुई है एम्बर लिस्ट कंट्रीज़ के ऊपर, आप माल्टा की प्लेलिस्ट में जाके देख लीजिए। तो गाइस, अपडेट कुछ इस प्रकार है। It is expected that evidence fully vaccinated, अगर आप अपना फुली वैक्सीनेटेड दोनों डोज वाला एविडेंस यानी सर्टिफिकेट दिखा देते हैं तो आपको पीसीआर टेस्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पीसीआर टेस्ट दिखाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अगर आप अपने दोनों डोज आपको लग चुके हैं, लगे हुए चौदह दिन हो चुके हैं, चौदह दिन या उससे ऊपर हो चुके हैं, तो आपको पीसीआर टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है अगर आप एम्बर लिस्ट कंट्रीज से आ रहे हैं। एक कंडीशन गाइस इसमें और है, वो मैं पढ़ के बताता हूँ आपको। Subject that digital green certificate approved and enacted by Europe Union. जो आपका डिजिटल ग्रीन सर्टिफिकेट है वो अप्रूव्ड और इनेक्टेड बाय यूरोप यूनियन होना चाहिए। सरल भाषा में मतलब ये है, आप जो भी वैक्सीन लगवा रहे हैं वो यूरोप यूनियन के द्वारा अप्रूव्ड होनी चाहिए। गाइस, यहाँ हमें मेन ये समझ में आया है कि हमें वही वैक्सीन लगवाने की कोशिश करनी है जो यूरोप यूनियन के द्वारा सर्टिफाइड है। इसके बारे में हम बात करेंगे, लेकिन पहले सुन लीजिए कि रेड लिस्ट कंट्रीज़ के लिए क्या अपडेट है। तो गाइस, अगर बात करें रेड लिस्ट कंट्री में, फिर से रिपीट करूँ, इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, ये सारी कंट्रीज आती हैं। अपडेट गाइस ये है, it is expected that evidence of full vaccination. इसमें भी ये कहते हैं कि एविडेंस ऑफ फुल वैक्सीनेशन, अगर आप दोनों डोज दिखा देते हैं और लास्ट डोज लगे हुए आपको चौदह दिन हो गए हैं तो ये भी आप प्रेजेंट कर सकते हैं। लेकिन गाइस, इसमें कहीं लिखा हुआ कि आपको पीसीआर टेस्ट की ज़रूरत है या नहीं है, इस आर्टिकल में ये मेंशन नहीं है। लेकिन इसका मतलब यही है कि जो भी आप वैक्सीनेशन लगवा रहे हैं, क्योंकि जो डिजिटल ग्रीन सर्टिफिकेट है ना, इसमें वैक्सीनेशन की इन्फॉर्मेशन ही होती है, तो जो भी आप वैक्सीन लगवा रहे हैं वो यूरोप यूनियन से अप्रूव्ड होनी चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन हमें इस आज की वीडियो में मेन जो है मिली है।
चाहे आप एम्बर लिस्ट से आते हैं चाहे आप रेड लिस्ट से आते हैं। रेड लिस्ट से तो अब ट्रैवल बंद है, तो ऑब्वियसली हम एम्बर लिस्ट से आएंगे, हम जाएंगे शेंगेन एरिया की किसी कंट्री से, हम जाएंगे यूएसए से, हम जाएंगे कनाडा से, हम किसी थर्ड कॉरिडोर कंट्री से जाएंगे, एक सेफ कॉरिडोर से, ताकि हमें माल्टा, ताकि हम माल्टा पहुंच पाएँ। और गाइस ये जो सारी चीज़ें हैं ये वैलिड हो जाएंगी फर्स्ट जून से। ये चीज़ ध्यान रखना, ये जो सारी इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ ये एक जून 2021 से वैलिड है। गाइस ये इन्फॉर्मेशन आपने सुनी, मुझे उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन समझ में आई होगी। फिर भी आपको बताता हूँ, अगर आप एम्बर लिस्ट कंट्री से आते हैं और अगर आपके दोनों डोज लगे हुए हैं, लास्ट डोज को 14 डेज़ हो चुके हैं या ज़्यादा उससे ज़्यादा हो चुके हैं, तो आपको पीसीआर टेस्ट दिखाने की ज़रूरत नहीं है। इससे हमें ये समझ में आता है कि वैक्सीनेशन की कितनी इंपॉर्टेंस है हमारे लिए। अगर मान लीजिए आपके पास वर्क परमिट है और आपका वीज़ा लग भी जाता है और आप एक जून के बाद ट्रैवल कर भी लेते हैं, तो आपको दोनों डोज ऑफ वैक्सीनेशन लगना जरूरी है। अगर वो है तो बढ़िया ही है ना, आपको पीसीआर टेस्ट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि एंट्री नहीं मिलेगी, नहीं है तो, लेकिन पीसीआर टेस्ट की जरूरत ही नहीं पड़ेगी भाई। ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है। अब बात करते हैं वैक्सीनेशन के बारे में कि यूरोप यूनियन क्या कह रहा है वैक्सीनेशन के बारे में। कोवैक्सीन लगवाओ, कोविशील्ड लगवाओ, कौन सी वैक्सीन लगवाओ तब जाके यूरोप में एंट्री मिलेगी। तो सारे डाउट्स मैं क्लियर करता हूँ। ये आर्टिकल Hindustan Times से लिया गया है और इस आर्टिकल में ये मेन इन्फॉर्मेशन ये है कि इंडिया चाहता है कि कोवैक्सीन को डब्ल्यू एच ओ और यूरोप यूनियन दोनों सर्टिफाइड करें, रिकॉग्नाइज करें। कोविशील्ड के लिए तो वो नहीं बोल रहे, कोवैक्सीन के लिए क्यों बोल रहे हैं, आइए पढ़ते हैं इस आर्टिकल में। तो वैसे इस आर्टिकल को पढ़ने के बाद आपका डाउट है क्लियर हो जाएगा। मैं पढ़ता हूँ। According to W H O latest report, World Health Organization की लेटेस्ट रिपोर्ट के अनुसार जो कि पब्लिश हुई 18 मई को, Covaxin is one of 19 vaccine for which applicants have submitted. Covaxin के सहित, मतलब कोवैक्सीन उन 19 वैक्सीन में से है जिनको आगे सबमिट किया गया है डब्ल्यू एच ओ से रिकॉग्नाइज कर जाने के लिए। Seven other applicants including vaccine made by Pfizer, Moderna, Johnson and Johnson vaccine, Chinese Sinopharm and three version of AstraZeneca vaccine. ये ध्यान सुनिएगा, three version of AstraZeneca vaccine including Indian made Covishield from Serum Institute of India have all received the green light for emergency use listing EUL. मतलब डब्ल्यू एच ओ की तरफ से इमरजेंसी यूज लिस्टिंग में कोविशील्ड को मान्यता प्राप्त की गई है, कोविशील्ड को मान्यता प्राप्त है। कोवैक्सीन को अभी सबमिट किया गया है उस लिस्ट में। तो गाइस इससे आपको क्लियर हो गया होगा कि कोविशील्ड की थोड़ी सी इंपॉर्टेंस ज़्यादा है इन टर्म्स ऑफ ट्रैवल। अब यूरोप यूनियन क्या कहता है वो बताता हूँ कि कोवैक्सीन वाले क्या आने सकते हैं क्या। तो इस आर्टिकल को हम मेन इन्फॉर्मेशन पढ़ते हैं। Europe Union under criteria while the AstraZeneca vaccine Covishield will be included on the W H O and E U listing. Covishield को ई यू यूरोप यूनियन की लिस्टिंग में और डब्ल्यू एच ओ की लिस्टिंग में इंक्लूड किया जा रहा है। If travel from India is accepted, अगर इंडिया कभी ट्रैवल स्टार्ट करता है यूरोप से, Those who have taken Covaxin would not, जिन्होंने कोवैक्सीन ले रखी है उन्हें थोड़ी सी डिफिकल्टी फेस होगी। बस देखिए, वैक्सीन के बारे में मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा, पहले तो आप वैक्सीन लगवाइए। अब आप कौन सी लगवाएं वो हमारे ऊपर नहीं है, उस, उसके अगर हमें ऑप्शन मिलता तो हम ज़रूर करते। अगर आप देखेंगे कोविन की वेबसाइट पे तो कोविशील्ड या कोवैक्सीन का ऑप्शन आता है, लेकिन जब तक हम उस पर क्लिक करते हैं गायब ही हो जाता है, चांस ही नहीं मिलता हमें बुक करने का। तो अभी तो आप वैक्सीन लगवाइए जो भी आपको मिल रही है। अगर आपके हाथ में है ना, आप मान लो आपकी जानकारी है, आप थोड़े पहुंची हुई हस्ती हो, तो कोविशील्ड लगवाओ, ये मेरा सजेशन है अगर आपके पास ऑप्शन है तो। नहीं तो आप कोवैक्सीन और कोविशील्ड दोनों ही लगवा सकते हो। लेकिन यूरोप यूनियन माल्टा सिर्फ इंपॉर्टेंस दे रहा है वैक्सीनेटेड ट्रैवलर्स को, तो अगर वैक्सीन नहीं लगवाई है तो आज ही लगाओ, अभी लगाओ। तो बस ये इन्फॉर्मेशन थी आज की वीडियो में, मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। आपको इस इन्फॉर्मेशन से कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिली होगी। एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ये वीडियो उन लोगों तक पहुंचे यार जो कंफ्यूज है कौन सी वैक्सीन लगवाएं या वैक्सीनेटेड ट्रैवलर्स की कितनी इंपॉर्टेंस है। काफ़ी लोग कंफ्यूज हैं गाइस। माल्टा की ट्रैवल वीज़ा रिगार्डिंग कोई ऐसा कोई नई अपडेट नहीं है। एम्बेसी कब खुलेगी किसी के पास जवाब नहीं है, किसी के बातों में ना आए। ऑफिशियल एम्बेसी की वेबसाइट पर जाके देखें, यही अपडेट है कि अभी तक तो बंद है, आगे पता नहीं कब खुलेगी, जून में, मिड जून में, जुलाई में, कोई पता नहीं है अभी तक। एक जून से टूरिज्म ओपन हो रहा है माल्टा का, और जो इन्फॉर्मेशन दी है मैंने ऊपर वो एक जून से ही लागू होगी। तो गाइस जाते हैं सब्सक्राइब जरूर कर देना हमारे चैनल क्योंकि हमें मिलता है मोटिवेशन और आपको मिलते हैं रियल टाइम नोटिफिकेशन। हम मिलेंगे किसी अगले अच्छे इन्फॉर्मेटिव महत्वपूर्ण वीडियो, तब तक के लिए। बाय।